सलाम अलेकुम दोस्तों वेलकम टू दा सेकेंड वीडियो फ्रॉम एवन गोट फार्म इन पिपपार सिटी जोद्पूर दोस्तों आपने पहले वीडियो में ब्रीडिंग सेटप देखा बहुत ही उंदा तरीके से बना हुए ब्रीडिंग सेटप अभी आपको देखके काफी मज़ा आएगा और इसके बाद में आपको सोज़त के काफी अच्छी क्वालेटी का थर्ड वीडियो देखने मिलेगा हमारे साथ में अकबर भाई है माशाला सलाम हो लेकुम अलेकुम सो बहुत अच्छे हवी बक्रे अधम्दलिल्ला आपके एक एक करके इंशालला सब बक करके आप सेटब में जगा भी काफी है बक्रे काफी अच्छे है माशालला सब अंदर है मैं एक सिर्फ जी देता हूं आपको फिर एक एक करके निकालो भाया इंशालला और दिखाते हम लोग शालिए जहां भी आपको चाहिए इंशालला वो बात कर सकते हैं आप भाय से डायरेक्ट मैं नंबर डिस्क्रिप्शन में दूंगा इसको छोड़ दीजिया और इंशालला दूसरा बक्रा देखेंगे अब छोड़ तो मैं दीमे करनों माशालों एक सो चबवीस किलो का माशालला तो दोस्तों 126 किलो के बाद में आपको दूसरा बक्रा दिखा रहा हूं जानो हो रहे हो एक सो चबवीस किलो का जानोर है इंडिया थोड़ा पॉस हो गया था इसलिए आपको इन फॉमेशन इसकी नहीं में दूसरा बक्रा आपके सामने अभी और इसके ओपर जातक मैं वजन तो यह सोजत हैदरबादी का एक कॉंबिनेशन है इसका सीना भी और चारो पैर देख लें आप इंशाल्ला बहुत मजबूत बख्राइब है तो यह पल्टी के भी लाइक का है आपके हिसाल्ला इंशाल्ला तीसरा बख्राइब के सामने है माशाल्ला एक सो और आठ वन जीरो एट चारो पैर देख लें आप मजबूत चेहरा भी काफी अच्छा है दातों में कितना अकबर बख्राइब है यह आंट डात है माशाल्ला हाइट कित्यों के अंदाजा आपको हाइट होगी इसकी बही अनिस माशाल्ला छोड़ दें आप अब खसी बख्रे नहीं सब्सक्राइब जीज तब कर दो नाइट वर्ड़ किलो रुत किलो है अब मतलब हर महीने कितना वेट बर रहे तीन से चार किलो अब अब बख्रे तक चांसे से 120 किलो के प्त्ति बन जाए यह वाई आगा वाइट आई तो बहुत मूटी करदा है ने माशा अल्ला एंड चारो पैर अगें जैसे में बता रहा हूं पैर देखना काफी ज़रूरी है ना बड़े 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 क्या बात है और आपके आगा फिडिंग भी माशा अल्ला ही होगा इसके लिए बखरे बंद भी रहा है अल्ला का शुकर है ठीक है छोड़े इसको भी छोड़े आप चार बखरे हो देखे हमने 400 प्लस है जैसे कारवा आते आगे जाता रहेगा आपको और भी नायाब नायाब चीज़ देखने मिलेंगी यह देखे आप कि अधिक काम करो कि माशा अल्ला जोश्ता बहुत अच्छी फ्रेम का बखरा इसके हाइप थोड़ी कम है ना बाकि बखरे माशा अल्ला जोड़ीनल सो जाते हैं आप लोगा आपको तो याद हो गए बखरा कि कि इता बड़ा लायत है आप यह हम लायते 25 केजी का और डेट साल में इतना बढ़ना है गोद में लाया है माशा लाज देखे अलम्दोलिल्ला एक सो पर इसका वजन रहा है और फुल वाइट है इसको कोई भी स्पॉर्ट नहीं है फुल वाइट है सभी छोड़ने आप इस माशालला नसी बाले ही देख रहे हैं नसी बालोगों ही देखने मिलते हैं माशाला लायत है तो आगे चांसे से के इसको तो पल्टी किया जाए तो बेतर हो पलाई यहीं रख सकते हैं जो भी चार्जे से आप डिसकस कर लीजिए नंबर तो मैं दे रहा हूं दिस्क्रिप्शन में इंशालला अगर आप एक साल पालना चाहेंगे तो और बात कर सकते हैं यह कुर्बागी में भी चाहिए तो इंशालला में जाए दात तो करी चुका है माशालला दो दात पर दो दात पर वजन है 77 kg तो दोस्तों एक और दो दात का बच्चा आगे 80 kg का वज़ा में मार्बल सिंगों में और आखे भी वाइट है इसका है यह इंशालले एक साल पालने वाला है क्या बात थोड़ें इसको क्या बात थोड़ा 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 क्या वज़न पर यह पंड़ों कहते है 95 अच्छा बाई ने बता दिए नहां तो आट कम जो रहन देंगा और दातों में कितना है यह शे दातों यह सोजत में बोलेंगे मक्काचिन सोजत में अच्छा गोल होने वाला बच्चा है यह हाइट अभी शायद नहीं दे गाए यह बहुत अच्छा लगिए इंशालले इसको माशालला इसके लुक्स थोड़े अद्दम अंडूल जैसे हैं यह करीब में हुआ है यह थोड़ा लेट किया शेयरा काफी अच्छा है यह तिन अच्छी माशालला माशालला इटी वन किलो इसका असी और एक माशालला नाइंटी वन नाइंटी वन इसका वाज़े चार दात पर माशालला तो आप स्क्रीन शॉट लेके बहिस सकते इसकी गला पट्टी वगरा देखें पलेट शुखी वी थी उच्छोड़े तो आप दिख रहा है बकरा पूरा देखें आप किसी को अंडुल का शॉट और खसी बकरा लेना दो जबर्ड़त चीज़ हो अशी की बें दो दात है यह तो दात है यह तो दात है हाइट देखें इसकी आप यह जब दो दात है वाइट आइज में इदी बकरा माद आज़ा है ठीक है अब बकरे काफी है माशाला दोस्तों यह वीडियो यही पर कतम करेंगे मिलेगा यह जानौर देखके अपना और शोग जागरा है माशाला आइसे जानौर पालने का तो यह वीडियो यही पर कतम करता हूं अलाफीर जैहिन करता है